हेलो गाइस केसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की रियल मी C25 Y phone में आप लोग Wi-Fi को केसे connect कर सकते हो without password अगर आप लोगों को जो है Wi-Fi का passport मालूम नहीं है तो आप लोग केसे connect कर रहे हैं अपने phone को Wi-Fi के साथ तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गईस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो Wi-Fi को without password connect करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को settings में जाना है और या पर network and internet का option होगा इस पे click करना है क्लिक करने के बाद या पर एक Wi-Fi का option होगा इस पे click कर दीजिए click करती आप लोग Wi-Fi के settings में आ जाओगे ठीक है guys settings में आने के बाद या पर सबसे पहले जो आप लोगों को Wi-Fi को on करना है on करने के बाद या पर आप लोगों को ले लेना है जिससे आप लोग without passport connect करोगे तो यह रहा मेरा दूसरा फोन और दूसरे फोन के जो है आप लोगों को hotspot setting में जाने के बाद सबसे पहले आप लोगों को on कर लेना है ओन करते ही यहाँ पर इसका नाम यहाँ पर आ जाएगा देख सकते ही आ गया है और यहाँ पर पासपोर्ट भी लगा हुआ है ठीक आज विडाउट पासपोर्ट कनेक करने के लिए देख सकते ही यहाँ पर एक QR कोड का ओप्शन है तो QR कोड पर हम क्लिक करेंगे क्लिक करते ही एक QR कोड यहाँ पर शो हो जाएगा तो इस QR कोड को हमें इस फोन से स्केन करना है स्केन करने के लिए देख सकते है एड नेटवोक के साइड में एक स्केनर का ओप्शन है तो इस स्केनर में हम क्लिक करेंगे क्लिक करती हमारा केमेरा ओपेन हो जाएगा और इसी केमेरा से हमें स्केनर को स्केन कर लेना है तो यहाँ पर मैं स्केन करके दिखा देता हूँ आप लोगों को तो देख सकते हैं स्केन करते ही मेरा जो फॉन है वो गेलेक्सी A14 5G के साथ मैंने कोई भी पासपोर्ट नहीं डाला है यहाँ पर आप लोगों को लाइब दिखाया मैंने तो ऐसे करके जो आप लोग अपने रियल्मी C25 वाइफोन को वाइफाई के साथ कनेक्स कर सकते हूँ पासपोर्ट तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसन आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कलेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई